Good morning everyone, good morning. जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ पहुंच रही है? तब तक जो है मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर क्लास शेयर कर देता हूं ताकि बच्चे और भी जुड़ जाएं हमारे साथ। जी good morning, good morning, good morning सबको गुड मॉर्निंग। जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ पहुंच रही है? पहुंच रही है ना? ठीक है, चलिए मैं भी अपनी आवाज़ सुन लेता हूं ताकि देख लूं। जी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, ठीक है, पहुंच रही है जी। ओके गाइस, सो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को और सेशन को बढ़ाते हैं आगे। तो हम डिस्कस करेंगे आज Maharashtra civil services के लिए सेट नंबर थ्री। क्या हो गया ये? हाँ, महाराष्ट्र के लिए सेट नंबर थ्री। और देखते हैं आज हमारे क्वेश्चन क्या कहते हैं। और आज इस वीडियो को लेकर आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, जो टेलीग्राम चैनल है हमारा, यहाँ पे आपको ज्वाइन करना ही करना है। यहाँ पे हर लेक्चर की पीडीएफ, वीडियो लेक्चर्स प्लस जो भी पेड कोर्सेज की जानकारी है वो यहाँ पे शेयर की जाती है। यहाँ पे एक लाख बत्तीस हज़ार प्लस बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके यहाँ पे जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर आप फॉलो कर सकते हैं मुझे Dr Vipan Goyal के नाम से। और आज जो भी ट्विटर कैंपेन का हिस्सा है, आपको पता है कि आज हमने पूरे ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट्स जो हैं ट्विटर के ऊपर कैंपेन कर रहे हैं रोजगार के लिए, जॉब्स के लिए, तो आप मुझे ट्विटर के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मैं भी आपका साथ दूंगा उस आपके अभियान में। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, मैं मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। The one is the ten thousand M C Q course. इसके अंदर जो है हमने चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस किए हैं। यहाँ पे चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो है ही हैं, प्लस यहाँ पे डिटेल में आपके जो है स्टेट पीसीएस के लिए भी मेरा एक फोल्डर बनाया हुआ है, स्टेट पीसीएस यूपीएससी के लिए भी फोल्डर बना हुआ है, तो आप भी उसको भी देखेंगे, ठीक है। और स्टेट पीसीएस वाले बच्चे जो हैं आपका यहाँ पे जो डिफेंस exam का फोल्डर है उसको भी देखेंगे। समझ आया आप लोगों को? तो ये चीज़ देख लेना। और इस कोर्स के अंदर एक कोड है गेट टेन, या फिर आप विपन टेन भी लगा सकते हैं, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा यहाँ पे। और ये अट्ठाईस तारीख इसकी लास्ट डेट है परचेज करने की। दूसरा कोर्स है हमारा थियोरी कोर्स। इसमें हमने टॉपिक को डिटेल में समझा है कि क्या है टॉपिक, और इसके अंदर कूपन कोड है वी आई पी फाइव हंड्रेड। तो आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर पाओगे? दो जगह से। एक तो स्टडी आई क्यू ऐप से कर सकते हैं, या तो ऐप से ले लीजिए, या फिर आप वेबसाइट से ले लीजिए स्टडी आई क्यू डॉट कॉम से। ऐप से या वेबसाइट से। जैसे आप इसको ओपन करेंगे, आप ओपन करेंगे, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर क्या आएगा, होम पेज। यहाँ पे दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप दबाएंगे आपको टेन थाउजेंड एम सी कोर्स दिखेगा आपको तीसरे नंबर पे, और जीएस कोर्स आपको नजर आ जाएगा चौथे नंबर पे। समझ आया? तो अगर आपका कोई भी exam है, किसी भी स्टेट का exam है, किसी भी exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अगर आपका exam तीन चार महीनों में है, तीन चार महीनों में है तो ten thousand M C course purchase कर लीजिए, आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी। अगर आपका नेक्स्ट ईयर का टारगेट है तो पहले आप जीएस कोर्स को परचेज कर सकते हैं ताकि आपको थियरी स्ट्रांग हो जाए आपकी। अगर थियरी पता ही है आपको अगले और नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप सीधा भी टेन थाउजेंड एम सी कोर्स के ऊपर जा सकते हैं। किसी भी टाइप का डाउट होता है रिगार्डिंग कोर्सेज, रिगार्डिंग एनीथिंग, तो आप मुझे जो है मैसेज कीजिए इंस्टाग्राम के ऊपर Dr Vipan Goyal के नाम से। क्लियर? तो बढ़ते हैं जी आगे। Thank you so much, thank you so much. बिल्कुल जी, एमपीपीसीएस के लिए भी देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं भाई, बिल्कुल देख सकते हैं। चलिए, so start with the first question. ध्यान से समझना है और आंसर देने की कोशिश करनी है, इसमें क्या आंसर बनेगा। तो start with the first question, जल्दी से जल्दी आंसर बताइए क्या बनेगा जी। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अल्ट्रावायलेट रेस आपको पता है, मैंने बताया था कि ये जो है वाटर ट्रीटमेंट में आपको हेल्प करती हैं, यानी कि वाटर को शुद्ध करने में आपको हेल्प करती हैं। तो बात यहाँ पे ये है कि इसमें कौन सी चीज़ जो है यूज़ करी जाती है। Ultraviolet rays can be use in the water treatment as, पराबैंगनी किरणें जो हैं ये आपका क्या रोल प्ले करती हैं, ये रोल प्ले करते हैं डिसइंफेक्टेंट का। ये क्या रोल प्ले करते हैं, डिसइंफेक्टेंट का, विषकार्मक का। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, जिसमें आपके सारे के सारे जितनी भी चीज़ें हैं आपकी, जितनी भी चीज़ें हैं आपके बैक्टीरिया, वायरसेस वगैरह, उसको ये खत्म कर देता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बन जाएगा correct answer. D option is the right one. Clear. अब अल्ट्रावायलेट रेज का कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया था। अल्ट्रावायलेट रेज जो होती हैं सन से आती हैं हमारे धरती के ऊपर, और ओजोन लेयर है स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल के अंदर, जहां पे यूवी रेज को आने से रोका जाता है और यूवी रेज को रोकती हैं ये। अगर ओजोन होल हो जाए तो आपकी जो है धरती के ऊपर कौन सी किरणें आएंगी, अल्ट्रावायलेट सी किरणें आएंगी जो आपको इफेक्ट करेंगी आपकी बॉडी के ऊपर। अल्ट्रावायलेट रेज जो है हम क्या कहाँ पे याद करते हैं, अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड में भी अल्ट्रा वेव्स यूज कर, अल्ट्रासाउंड वेव्स यूज करी जाती हैं, पता होना चाहिए। Not ultra ultraviolet, that is ultrasound होती है, वो वो साउंड होती है, वो छोड़ो, उसको कंसीडर मत करना। अल्ट्रावायलेट रेज के ऊपर ही चलते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। फिर लिखा हुआ है यहाँ पे प्रेसिपिटे, प्रेसिपिटेटर। प्रेसिपिटेटर का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का मतलब क्या होता है, ये एक ऐसी डिवाइस होती है जिसमें आपका डस्ट, स्मोक, फोग, ये जितने भी पार्टिकल होते हैं, डस्ट, स्मोक और फोग वाले पार्टिकल जो होते हैं, इसको अलग कर दिया जाता है फिल्ट्रेशन डिवाइस लगा के, इसको फिल्ट्रेशन डिवाइस लगा के अलग कर दिया जाता है। हाइड्रोलाइजर का मतलब क्या होता है, in the presence of water, water की प्रेजेंस के अंदर किसी चीज़ को तोड़ना, तो that is called hydrolyser, hydrolyser उसको कहा जाता है। क्लियर। और उसके बाद है फ्लॉकुलेटर। फ्लॉकुलेटर का मतलब क्या होता है, जितने भी आपके सेडिमेंट्स होते हैं कोलाइडल पार्टिकल से, कोलाइडल पार्टिकल है आपका सस्पेंशन वाला पार्टिकल, लिक्विड पार्टिकल है, उससे आपके जो होंगे कोलाइडल पार्टिकल्स जो हैं आपके निकाले जाएंगे फ्रॉम the sediments. Clear. तो ध्यान रखना, तो ये होता है आपका फ्लकुलेशन। क्लियर हो गया आप लोगों को।
ठीक है, समझ आ गया आप लोगों को जी, बहुत बढ़िया। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा right answer. Disinfectant is the correct answer, disinfectant D option बनेगा। तो ये है जी आपका अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन का सिस्टम, वाटर ट्रीटमेंट का प्रोसेस यही होता है। अच्छा, एक चीज़ और आपको बताता हूँ, जैसे म्युनिसिपैलिटी का क्वेश्चन आता है पेपर में आपको, म्युनिसिपैलिटी वाले जो होते हैं वो भी वाटर डिसइंफेक्टेंट करते हैं, वो पानी के अंदर क्या डाल देते हैं? क्लोरीन डाल देते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, जो म्युनिसिपैलिटी का वाटर होता है उसके अंदर क्लोरीन होता है जो आपका वाटर डिसइंफेक्टेंट का काम करता है। उससे क्या होगा, बैक्टीरिया वायरसेस पैदा नहीं होंगे। एक और चीज़ आपको बताता हूँ, वाटर ट्रीटमेंट में आपको पानी को शुद्ध करने के लिए एलम भी यूज़ कर लिया जाता है, एलम जिसे आप फिटकड़ी कहते हैं, ठीक है, एंटीसेप्टिक की तरह भी काम करता है एलम, तो ये भी वाटर ट्रीटमेंट में आपको हेल्प करता है। चलिए जी अगला आंसर बताइए फटाफट। विजयनगर एम्पायर का रूलर हैं कृष्णदेव राया। कृष्णदेव राया एक रूलर हैं। तो बात क्या कर रहे हैं, उनकी एक पुस्तक है अमुक्ता मल्यादा, मैंने आपको बहुत बार समझाया हुआ है ये अमुक्ता मल्यादा, ये आपकी जो है पॉलिटिकल बुक है, ये पॉलिटिकल बुक है कृष्णदेव राया की, पॉलिटिकल बुक है किसकी? कृष्णदेव राया की पुस्तक है। और, और ये किस में लिखी गई है, कौन सी लैंग्वेज में लिखी गई है? ये तेलुगु लैंग्वेज में लिखी गई है। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। तेलुगु भाषा के अंदर जो है ये लिखी गई है। समझ आया जी, तेलुगु तेलुगु भाषा के अंदर ये लिखी गई है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा right answer. Now is the Vijayanagar. What is the meaning of Vijayanagar? Vijayanagar जो है एक सिटी है। अभी अगर हम बात करें कहाँ पे है, कर्नाटक में। अभी इसको थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दिया गया था, अभी हाल फिलहाल में इकतीसवां आपका जिला घोषित किया गया था। विजयनगर की बात और करते हैं तो विजयनगर जो है आपका कर्नाटक में शहर है, तुंगभद्रा रिवर के किनारे पे, तुंगभद्रा रिवर के किनारे पे देखने को आपको मिलता है, तुंगभद्रा रिवर के किनारे पे। क्लियर। और ये किसने बनवाया था? That is Harihar and Bukka ने, हरिहर एंड बुक्का ने। समझ आया? हरिहर एंड बुक्का ने ये जो है स्टार्ट किया था। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये क्लियर होनी चाहिए आपके दिमाग में। आंसर इसमें क्या बनेगा? वन ऑप्शन बनेगा right answer. A option is the right answer, Telugu. अच्छा, इनके टाइम पे, कृष्णदेव राया के टाइम पे पोर्तुगीज एक ट्रैवलर आया था, पोर्तुगीज ट्रैवलर। और कौन आया था? डोमिंगो पीस, डोमिंगो पीस, ठीक है, ये जो है पर्सन आया था डोमिंगो पीस। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया जी? Domingo Paes Portuguese traveller Krishna Deva Raya के टाइम पे आया था। यह है जी अमुक्ता मल्यादा। नेक्स्ट पॉइंट बताइए।
अगला आंसर बताइए। FERA stand for, FERA word का मतलब क्या होता है? फेरा इट्स एक्ट एक्चुअली, ठीक है। ये फेरा और फेमा वर्ड सुना होगा आप लोगों ने। फेरा होता है फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट, जो 1973 में चालू हुआ था और इंप्लीमेंट हुआ था 74 में। और एक है आपका FEMA, foreign exchange management act, clear, जो हुआ था 1999 में और इंप्लीमेंट हुआ था आपका 2000 में। तो ये ध्यान रखना है आपको, ईयर्स के ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोनों में आपका एक्चुअली प्रमोशन करी जाती है फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स की, क्लियर। फॉरेन पेमेंट्स को प्रमोट करना, फॉरेन ट्रेड को प्रमोट करना। एक्चुअली जो फेरा है आपका क्या करता है, फॉरेन पेमेंट को प्रमोट करता है, लेकिन फेमा में फॉरेन पेमेंट तो प्रमोट होती होती हैं, प्लस यहाँ पे फॉरेन ट्रेड भी आपका प्रमोट हो रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा right answer. C option is the correct answer, foreign exchange regulation act 1973। चलिए जी अगला आंसर बताइए। हाँ, काम उसका वही है, ऑब्जेक्टिव सिर्फ यही है कि फेरा का जो ऑब्जेक्टिव है वो फॉरेन एक्सचेंज को कंजर्व करना, पेमेंट्स को कंजर्व करना, लेकिन फेमा का फॉरेन एक्सचेंज तो है ही है, प्लस ट्रेड भी है आपका, ठीक है, ठीक है। चलिए जी अगला आंसर बताइए। बेकलाइट जो है ये किस चीज़ का बना होता है? बेकलाइट देखिए जितने भी हैं यहाँ पे, जितने भी ऑप्शन हैं ये आपकी पॉलीमराइजेशन के आपके एग्जाम्पल हैं। बेकलाइट किससे बनता है? बेकलाइट बनता है फॉर्मेल्डिहाइड और फिनॉल से बनता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी, आ, ये यहाँ पे सी इधर लिखा हुआ है और यहाँ पे सी इधर लिखा हुआ है, ठीक है। फॉर्मेल्डिहाइड और फिनोल से बनता है। अब बेकलाइट वगैरह कहाँ पे यूज़ किया जाता है? ये एक प्लास्टिक की तरह होता है, जैसे कि आपके इलेक्ट्रिकल स्विचेज होती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिकल स्विचेज वगैरह होती हैं, कॉम होता है, कंगा, तो वो सारा का सारा बेकलाइट का बना होता है। This is very important part, clear. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, सी ऑप्शन, यहाँ पे सी ऑप्शन इधर है। इथाइलिन की बात करते हैं, आपको पता होगा पॉलीथीन, पॉलीथीन जो होता है वो किस चीज़ का बना होता है, किसके पॉलीमर से? इथा, इथाइलिन पॉलीमर से बनता है। पीवीसी पाइप सुना होगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो आपका इंसुलेशन के लिए है, इंसुलेशन के लिए, समझ आया कि हाँ इंसुलेशन का काम करते हैं, उसमें आपका मोनोमर होता है विनाइल क्लोराइड। तो ये सारी कंडीशंस पता होनी चाहिए आपको। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया? फॉर्मेल्डिहाइड और फिनॉल से बनता है ये। आंसर इसमें इधर सी लिखा हुआ है, इधर सी यहाँ पे लिखा हुआ है, ध्यान रखना। तो ये आपको वैसे पढ़ना नहीं है, ये पढ़ना नहीं है आपको, बस मैंने ऐसे ही दिखा दिया फालतू में, ये देखना नहीं है आपको, मतलब सोचना भी नहीं है, क्योंकि ये पूछा भी नहीं जाएगा ऐसे क्या होता है ये चीज़ें। चलिए जी अगला आंसर बताइए। ये क्वेश्चन तो आप इजीली बता दोगे क्योंकि हमने बहुत बार चीज़ डिस्कस करी है, ये हमने ये चीज़ बहुत बार डिस्कस करी है।
नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। Under an agreement with which one of the following countries did Subhash Chandra Bose organize the Indian soldiers taken as prisoners by the Axis power, Axis power into Azad Hind Fauj? ध्यान से समझिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। सुभाष चंद्र बोस जी ने कौन से सोल्जर्स को पकड़ा था एक्सिस पावर में और प्रिजनर बनाया था, प्रिजनर्स को पकड़ा था और आज़ाद हिंद फौज बनाई थी। तो ये फटाफट बताइए क्या होगा। देखिए सुभाष चंद्र बोस जी ने जो फोर्स बनाई थी वो आपकी कौन सी थी? जापान वाली, जापान के सैनिकों से बनाई थी। जापान के लोगों ने हमारे सोल्जर्स को पकड़ा था और उससे इन्होंने फौज बनाई थी, that is Azad Hind Fauj. Clear? Answer इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बात करते हैं तो इन्हों, इनको नेताजी के नाम से बोला जाता है, ठीक है, और नेताजी भी बोला जाता है इनको। जय हिंद का इन्होंने नारा यहाँ पे दिया था और यहाँ पे इन्होंने बोला था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, <clears throat> दिल्ली चलो के नारे इन्होंने दिए थे। सब चीज़ें पता होनी चाहिए। सुभाष चंद्र बोस जी की ऑटोबायोग्राफी है इंडियन स्ट्रगल। इंडियन स्ट्रगल नाम की जो है आपकी ऑटोबायोग्राफी है यहाँ पे, Indian struggle, this is very important part, clear. और नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे ये आता है कि आज़ाद हिंद फौज बनने से पहले इंडियन इंडिपेंडेंस लीग बनी थी 1942 के अंदर, जो बनवाई किसने थी? कैप्टन मोहन सिंह ने बनवाई थी और प्लस रास बिहारी बोस ने बनाई थी। ये रास बिहारी बोस वही हैं जिन्होंने 1911, जब 1912 में आपकी कैपिटल शिफ्ट हो रही थी तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के ऊपर, लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के ऊपर बम फेंका था। This is very important part, clear. अब जब जो है सुभाष चंद्र बोस जी 1943 में सिंगापुर में पहुंचे थे, 1943 में सिंगापुर में पहुंचे थे, तो उन्होंने आपकी पूरी की पूरी जो सारी पावर है आज़ाद हिंद फौज की किसको दे दी थी? सुभाष चंद्र बोस जी को दे दी थी। सुभाष चंद्र बोस जी ने फिर अपनी सेना बनाई, ठीक है, Nehru, Nehru, Gandhi, Jhansi and one more is the, one more is the Subhash, ये फोर्सेस बनाई और देश को आज़ाद करने के लिए चल पड़े। तो पहला जो देश स्टेट आज़ाद करवाई थी that was Andaman and Nicobar island. Andaman का नाम रखा गया था शहीद और जो है निकोबार का नाम रखा गया था Swaraj. This is important part, clear. तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए जी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा right answer. D option is the correct answer. Germany, Japan is the correct answer, Japan. अगला देखिए, द टर्म ब्रह्मदया, ब्रह्मदया वर्ड का मतलब क्या होता है? ये पहली बार कहां पे देखने को आपको मिला था? ब्रह्मदया। ब्रह्मदया का मतलब ये होता है कि जो लैंड है वो हम गिफ्ट कर रहे हैं, किसको गिफ्ट कर रहे हैं? ब्राह्मण्स को गिफ्ट कर रहे हैं। ब्राह्मण्स लैंड हम किसको गिफ्ट कर रहे हैं? ब्राह्मण्स को गिफ्ट करते हैं, दैट इज कॉल्ड ब्रह्मदया। तो ब्रह्मदया जो है ये टर्म पहली बार इंट्रोड्यूस करी गई थी, कब इंट्रोड्यूस करी गई थी ये? तो ये इंट्रोड्यूस करी गई थी प्री गुप्ता इंस्क्रिप्शंस के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, क्योंकि गुप्ता एम्पायर के टाइम पे ही ये आपको देखने को मिला था कि जहां पे आपकी जी। तो यहाँ पे आपकी जो है, जहाँ पे जो है आपकी क्या करते हैं, लैंड को गिफ्ट की जाती थी। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बन, ऑप्शन बनेगा, मतलब फ्री गिफ्ट, मतलब कोई टैक्स नहीं है, लैंड जो है टैक्स फ्री लैंड आपको गिफ्ट कर दी जाती थी यहाँ पे। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, प्री गुप्त इंस्क्रिप्शन के अंदर देखने को आपको मिलता है। अगला क्वेश्चन बताइए, Pneumonia affect which organ of the body. Pneumonia जो होता है ये हमारे बॉडी के किस पार्ट को जो है इफेक्ट करता है, ये आपको बताना है, जल्दी से जल्दी बताइए जी। निमोनिया जो होता है पहले तो आपका बैक्टीरिया के कारण होता है, डिप्लोकोकस निमोनिया, डिप्लोकोकस निमोनिया के कारण देखने को आपको मिलता है ये, ठीक है। अब बात करते हैं निमोनिया होता क्या है। ये जो आपका बैक्टीरिया है, ये आपका बैक्टीरिया जो है लंग्स के अंदर चला जाता है। लंग्स के अंदर क्या होता है, bronchiole, bronchial, primary, tertiary, secondary जो भी होता है, और एट द एंड जो होता है यहाँ पे क्या होता है, एल्वियोलाई। तो एल्वियोलाई के अंदर जो होता है यहाँ पे हमारी गैसियस एक्सचेंज होती है, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड की जो एक्सचेंज होता है एक्चुअली लंग्स के अंदर कहाँ पे होता है, एल्वियोलाई के अंदर। ये एल्वियोलाई क्या कर जाते हैं, यहाँ पे जैसे ये बैक्टीरिया आता है यहाँ पे क्या करते हैं, इन्फ्लेम इन्फ्लामेशन होने लग जाती है, पस वगैरह जमा होने लग जाती है, वाटर वगैरह की सिक्रीशन ज़्यादा होने लग जाती हैं। तो मतलब यहाँ पे ये चीज़ें अगर आपकी आ गई तो ये जो है आपका डिप्लोकोकस निमोनिया जो है ये आपको इसमें देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है, डिप्लोकोकस निमोनिया। तो ऑब्वियसली बात है इसका आंसर क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा, lungs is the correct answer. और लंग्स के लिए मैंने आपको एक चीज बताई थी कि लंग्स जो होती हैं, फेफड़े जो होते हैं, इसकी जो आउटर वाली लेयर होती है उसको हम क्या कहते हैं, that is called pleural membrane. क्या कहते हैं हम, प्लूरल मेम्ब्रेन कहा जाता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, correct answer B option. Kidney की बात करें तो किडनी जो है आपका क्या है, किडनी का एक पार्ट है, दैट इज सेल क्या है, nephron. Nephron is the structural and functional unit of kidney, this is very important part. और किडनी के अंदर क्या होता है, जितने भी आपके किडनी के अंदर जितने भी क्या होते हैं, ब्लड प्लाज्मा जो होती है, ब्लड प्लाज्मा वो क्या होती है, यहाँ पे फिल्ट्रेशन होती है, ठीक है, फिल्ट्रेशन होती है। और इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, जिसे हम क्या कहते हैं, प्रानिस्पंदन, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रानिस्पंदन कहा जाता है। So this is very important part, very very important part, clear. और यहाँ पे किडनी में आपको पता है कि यूरिन फॉर्मेशन, यूरिन हम कहते हैं, यूरिन के अंदर क्या क्या होता है, 95% क्या होता है, वाटर होता है, ठीक है, 2.7% क्या होता है, यूरिया, और 0.3% होता है यूरिक एसिड, और उसके बाद 2% होते हैं सॉल्ट, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। लीवर की बात करते हैं, largest organ of the body, यहाँ पे आपका यूरिया बनता है ऑर्निथिन साइकिल से, हेपरिन प्रोटीन है जो ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देता inside the body, fibrinogen protein है जो आपका ब्लड क्लॉटिंग करता है आउटसाइड द बॉडी. और इंटेस्टाइन की बात करें तो सिर्फ दो आपको याद करने, दो ही इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में आपका फाइनल डाइजेशन होता है, अंतिम पाचन होता है, और प्लस मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होती है, खाना अवशोषित यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। और इंटेस्टाइन में आपका एक पार्ट है लार्ज इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, यहाँ पे आपकी वाटर की एब्जॉर्प्शन देखने को आपको मिलती है यहाँ पे, ठीक है।
खाने का मैक्सिमम डाइजेशन और ऑब्जॉर्प्शन कहाँ पे होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत में। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? बी ऑप्शन बनेगा correct answer. Yes, B option, lungs is the right one, lungs. यहाँ पे देखिए जी, ये है आपका पार्ट, ठीक है, ये यहाँ एयर स्पेसेस, ये है एयर स्पेसेस वगैरह, यहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाती है। ये एल्वियोलर वॉल की देखो कैसे इन्फ्लामेशन हो रही है यहाँ पे, ठीक है, ये देखो इन्फ्लामेशन हो रही है, क्लियर, फ्लूइड वगैरह भर गया है निमोनिया, डिप्लोकोकस निमोनिया के कारण। चलिए जी अगला आंसर बताइए। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जी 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 जी, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। देखिए लोकपाल के बारे में बात करी गई है, अगर उसके पास पता लग जाए कि करप्शन चार्जेस हो रहे हैं किसी भी पब्लिक सर्वेंट के ऊपर, including the prime minister also, ठीक है, तो करप्शन चार्जेस हैं, तो लोकपाल के अंदर जो है कितने टाइम में ये सारी चीज़ें करप्शन को संभालेगा। लोकपाल जो है आपका 2019 में आया था और पहले लोकपाल कौन बने थे हमारे? पिनाकी चंद्र घोष ये बने थे, ठीक है, तो ये पता होना चाहिए। और अगर इनके पास करप्शन चार्जेस पहुंच गए तो कितने दिन में पास करेगा ये? 30 दिन के अंदर अंदर, 30 डेज के अंदर अंदर इसको जो है अपना रिजल्ट देना पड़ेगा। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option, 30 days not 60 days, A option 30 days के अंदर अंदर जो है काम करना पड़ेगा। Answer is one option, clear. एक चीज आपको और बता दूं, चलो एक एक क्वेश्चन आप बताएंगे, मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है। एक कमेटी बैठी थी करप्शन चार्जेस के लिए, संथनम कमेटी, संथनम कमेटी बैठी थी करप्शन चार्जेस के लिए 1964 में, जिन्होंने क्या किया था, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी हमारे देश के अंदर, वो उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना है आपको जी, समझ आया जी, तो उसका नाम बताइए। संथनम कमेटी बैठी थी एक 1964 ने, वो करप्शन चार्जेस को संभालने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी, तो वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन थी? आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। चलिए जी अगला बताइए, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपको समझ आ जाएगा। क्वेश्चन बताइए, Manchester in UK is famous for which of the following? Manchester जो है वो किस चीज़ के लिए फेमस है यूके के अंदर? खास करके अगर हम बात करें मानचेस्टर ऑफ इंडिया, इंडिया की बात करते हैं तो हमारा मानचेस्टर कौन सा है? अहमदाबाद, ठीक है, तो इसका मतलब दोनों में आपकी कॉमन चीज़ें हो रही होंगी। मानचेस्टर इन यूके जो फेमस है आपका, वो किसके लिए फेमस है? कॉटन टेक्सटाइल के लिए। आंसर इसमें क्या बनेगा? सूती वस्त्र, डी ऑप्शन बनेगा। और अहमदाबाद जो है, अहमदाबाद जो है गुजरात के अंदर है, ये भी आपका फेमस किसके लिए है? कपड़ों के लिए, क्योंकि यहाँ पे नमी चाहिए, जो कपड़ों के लिए नमी चाहिए होती है, कोस्टल लाइन पे है तो आपको हेल्प करेगा। और प्लस ड्राई भी होता है, मतलब आपको ठंडा और गर्म, मतलब सूखा और गीला जो है एनवायरनमेंट चाहिए होता है, ताकि आपका प्रॉपर तरीके से कॉटन जो है उगाई जा सके। तो मानचेस्टर यूके के अंदर जो फेमस है वो आपका कॉटन टेक्सटाइल के लिए फेमस है। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा right answer, D option, clear. और यूके के अंदर जो है एक रिवर है मर्से रिवर, मर्से रिवर, ठीक है, मर्से रिवर वहां पे है आपका, इसको मैनचेस्टर कहा जाता है। This is important one, clear. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और मैंने आपको बताया था कि कॉटन जो है वर्ल्ड में पहली बार इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों ने उगाई थी, और प्लस कॉटन के लिए एक रेवोल्यूशन था, that was silver fibre revolution. Silver fibre revolution देखने को मिलता था। Answer is D option is the correct answer. Iron and steel plant की अगर हम बात करें तो हमारा सेकंड फाइव ईयर प्लान था 56 से 61 में पीसी महलनोबिस जी ने दिया था, नेहरू महलनोबिस प्लान उसको कहते थे। और वहां पे आपका क्या है, आयरन एंड स्टील प्लांट खोले गए थे तीन, ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। चलिए जी आगे डिस्कस करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट बताइए, आंसर बताइए फटाफट जी। क्वेश्चन क्या बोलता है, हाईएस्ट पीक ऑफ नागालैंड कौन सी है, सॉरी नागा हिल्स की हाईएस्ट पीक कौन सी है। नागा हिल्स जो हैं आपकी कहाँ पे लोकेटेड है, पहले तो पता होना चाहिए, इंडिया और बर्मा यानी कि म्यांमार के बीच में, इंडिया और बर्मा के बीच में देखने को मिलती है आपको नागा हिल्स। दिखा देते हैं, ये है इंडिया और ये है म्यांमार, और यहाँ पे है आपकी कौन सी जो है नागा हिल्स, ये वाली नागा हिल्स हैं, क्लियर। और नागा हिल्स में सबसे ऊंची चोटी है आपकी यहाँ कौन सी, सारामती पीक। सारामती पीक जो है सबसे ऊंची चोटी है। This is very important part, clear, this is very important part. तो आंसर इसमें क्या करेंगे, सारामती पीक, आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा right answer, Saramati peak, answer is D option is the correct answer, not saddle peak. बेवकूफ़ हो, कहाँ पे चल रहे हो तुम लोग, बेवकूफ़ हो एक नंबर के। सैडल पीक कहाँ की है, अंडमान निकोबार की है, अंडमान निकोबार आइलैंड की है सैडल पीक। महेंद्रगिरी जो है उड़ीसा में है आपकी, कहाँ पे, ईस्टर्न घाट की तरफ, क्लियर। और गुरु शिखर किसकी है, ये है आपकी अरावली, इसकी सबसे ऊंची चोटी है। ये कहाँ पे है, राजस्थान में। अरावलीज जो है आपकी इंडिया में क्या है, ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स हैं। और वर्ल्ड में सबसे यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन कौन सी है, सबसे यंगेस्ट हिमालयाज। हिमालयाज का ओरिजिन कहाँ से देखने को मिला, टेथिस सी से। और सबसे ऊंची चोटी किसकी है हिमालयाज की, that is Mount Everest. Mount Everest जो है आपकी कितनी जो हाइट है वो कितनी है, eight eight four eight point eight six metre, point eight six metre जो है अभी हाइट इसकी बढ़ी थी। समझ आया? आंसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा राइट आंसर, डी ऑप्शन। समझ आया जी, डी ऑप्शन बनेगा right answer, D option is the correct answer. ये हो गया सरमती, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान से समझिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन ध्यान से समझिए, Under whose leadership was All India Muslim League was setup. All India Muslim League जो है सेटअप कब करी गई थी, किसके अंतर्गत करी गई थी, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इनमें से कौन से लीडर थे जिन्होंने ये स्थापित करी थी जी?
ठीक है, करें आगे। चलिए, तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो स्थापित करी थी 1906 में, 1906 में स्थापित करी गई थी ढाका में, और इसमें जो स्थापित करी थी वो किसने करी थी? सलीमुल्ला खान। सलीमुल्ला खान ने स्टार्ट इसको जो है इस्टेब्लिश किया था। और सलीमुल्ला खान के साथ कौन थे? आगा खान। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। Aga Khan is the correct answer, Aga Khan is the right one. Clear. और आगा खान के साथ कौन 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 लोग थे? विकार उल मुल्क, विकार उल मुल्क ये पर्सन थे। विकार उल मुल्क तो थे ही थे, ठीक है। खान बहादुर गुलाम, खान बहादुर गुलाम ये भी पर्सन थे, ठीक है। और उसके बाद मुस्तफ़ा चौधरी, ठीक है, ये बड़े प्रोमिनेंट पर्सन थे जो इसमें इन्वॉल्व थे। क्लियर। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। और एक चीज मैं आपको बताता हूँ, जो है कम्युनलिज्म, यानी कि सांप्रदायिकता, यानी कि आपके जातिवाद के ऊपर जब बातें स्टार्ट करी थी वो किसने स्टार्ट करी थी? मुस्लिम लीग के अंदर सैयद अहमद खान ने स्टार्ट करी थी। Syed Ahmad Khan was responsible for the communalism in the Muslim League. Clear. और मोहम्मद अली जिन्ना ने तो बाद में ज्वाइन किया था, बाद में दैट इज द 1913 के आसपास ज्वाइन किया था। तभी हम क्या कह रहे हैं, लीडरशिप बतानी है आपको मुस्लिम लीग की सेटअप किसने करी, तो इसीलिए हम इसको टिक क्या करेंगे, आगा खान को टिक करेंगे। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया आप लोगों को? क्लियर हो गया जी। सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option is the right one, very very important part. Clear, याद रखिए। ये है जी आपके आगा खान जी। अगला बताइए, एट डिग्री चैनल जो है आपका, एट डिग्री चैनल, ठीक है, ये किसको सेपरेट करता है? एट डिग्री चैनल जो है ये किसको सेपरेट करता है? लक्षद्वीप को किससे सेपरेट करता है? लक्षद्वीप को किससे सेपरेट करता है? ये सेपरेट करता है लक्षद्वीप को कहां से? मालदीव्स के। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। लक्षद्वीप को मालदीव से, से अलग करता है, दैट इज आपका एट डिग्री चैनल। अगर आपसे पूछा निकोबार, अंडमान निकोबार से जो बीच में आपका चैनल है वो कौन सा है? दस डिग्री चैनल आपको अलग करता है। और अगर आपसे पूछ लिया लक्षद्वीप और मिनिकॉय से, मिनिकॉय और लक्षद्वीप से अलग करने वाला चैनल कौन सा है? नौ डिग्री चैनल। मिनिकॉय और लक्षद्वीप को नौ डिग्री चैनल, अंडमान निकोबार को दस डिग्री चैनल, और उसके बाद लक्षद्वीप को मालदीव से अलग करने के लिए eight degree channel. This is important one, clear, याद रखना है आपको। और ये हो गया जी आपका पार्ट। और श्रीलंका से इंडिया को अलग करने वाला कौन सा मनार है? Gulf of Mannar. Gulf of Mannar देखने को आपको मिलता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। समझ आया जी? सो वन ऑप्शन बनेगा आपका राइट आंसर बन जाएगा। One option is the correct answer, Maldives is the right answer. ये देख लो लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। आठ डिग्री चैनल जो है मिनिकॉय और मालदीव को अलग करता है। नौ डिग्री चैनल जो है आपका ये मिनिकॉय और लक्षद्वीप को अलग करता है, जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। और दस डिग्री आपका अंडमान निकोबार आइलैंड को। चलिए जी अगला आंसर बताइए।
हम्म चलिए, हीराकुड जो प्रोजेक्ट है ये कहाँ पे है, कौन सी रिवर के ऊपर है? हीराकुड प्रोजेक्ट ये पहला मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट था हमारा, पहला multipurpose project Hirakud dam, Hirakud project ये था आपका महानदी रिवर के ऊपर उड़ीसा में। महानदी रिवर उड़ीसा के अंदर आपका जो प्रोजेक्ट है that is आपका हीराकुड प्रोजेक्ट। और एक पर्सन थे जिन्होंने बोला था कि dams are the temples of modern India, जो डैम्स हैं वो मंदिर हैं आधुनिक भारत के, वो किसने बोला था? जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला था, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर। अब बात करते हैं यहाँ पे कृष्णा रिवर की। कृष्णा रिवर जो है यहाँ पे आपका नागार्जुना सागर डैम देखने को मिलता है आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। चंबल की बात करें तो चंबल में आपको कौन से डैम्स देखने को मिलते हैं? That is Rana Pratap dam, Rana Pratap Sagar, Rana Pratap Sagar, Jawahar Sagar, Jawahar Jawahar yes Jawahar Sagar, Jawahar Sagar dam, Jawahar Sagar dam, ठीक है। और गांधी सागर डैम भी देखने को मिलता है यहाँ पे, गांधी सागर डैम याद रखने हैं। और उसके बाद Kosi, Kosi is the sorrow of Bihar, Bengal में, सॉरी बिहार में शोक, और बिहार में जो बाढ़ लेके आते हैं वो कोसी रिवर लेके आती है। एक होती है दामोदर, दामोदर जो है वेस्ट बंगाल में आपका river of sorrow of Bengal इसको कहा जाता है। सो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? Mahanadi is the correct answer, D option बनेगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा जी, D option clear, Mahanadi. Total number of fundamental duties mentioned in the Indian constitution is, total number जो है फंडामेंटल ड्यूटीज का कितना मेंशन है, यहाँ पे ध्यान रखिए उसने ये नहीं बोला कि पहले कितना मेंशन था अब कितना मेंशन है, ठीक है। जब उसने बोल दिया कि कितना है कॉन्स्टिट्यूशन में तो आंसर आप सीधा याद करेंगे जितनी अब है वो हमने टिक करना है। आंसर इसमें 11 is the correct answer, clear. जब हमारी पहली बार फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड करी गई थी स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन से फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 द्वारा ऐड करी गई थी और इसमें हमारी 10 फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी गई थी। और इसको जो है कहां से बोरो किया था हमने? रशिया से, यूएसएसआर से इसको बोरो किया था। पार्ट फोर ए के अंदर, पार्ट फोर ए के अंदर जो है इसमें लिखा गया है आर्टिकल नंबर 51 ए है। और पहले 10 फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी गई थी, बाद में हमने 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी थी जिसमें पेरेंट्स को पढ़ाना, पेरेंट्स को पढ़ाना है बच्चों को 6 से 14 साल के बच्चों को, और ये आपकी 11वीं फंडामेंटल ड्यूटी थी। Now is the 11 fundamental duty in the Indian constitution. Answer इसमें क्या बनने वाला है आपका? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। समझ आया आप लोगों को जी? बी ऑप्शन बनेगा आपको करेक्ट आंसर बन जाएगा। B option is the correct answer. 51 A, 4 A सब चीजें इसमें लिखी गई हैं। चलिए जी अगला आंसर बताइए।
क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, ध्यान से समझिए क्या कहता है। The mother of Shivaji, Shivaji की मदर कौन थी? शिवाजी की मदर कौन थी? शिवाजी की माला, शिवाजी मराठा, ठीक है, मराठा एम्पायर, ये थी जीजाबाई। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। Jijabai is the correct answer. 1674 में इन्होंने जो है इनको छत्रपति का इन्होंने टाइटल लिया था, छत्रपति शिवाजी महाराज। और 1680 में तो इनकी डेथ हो गई थी। और शिवाजी जो हैं, शिवाजी महाराज, इनके जो गार्जियन थे वो कौन थे? दादाजी कोंडादेव, दादाजी कोंडादेव। और इनके गुरु कौन थे? तुकाराम एंड रामदास इनके गुरु थे। और इन्होंने बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी थी आपकी, ऑब्वियसली बात है औरंगजेब के अगेंस्ट। शिवाजी के टाइम पे अष्ट प्रधान सरकार थी। अष्ट प्रधान का मतलब आठ मिनिस्टर उसके अंदर होते हैं। पेशवा जो है आपका सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पोस्ट के ऊपर होता था, जिसे हम प्राइम मिनिस्टर कहते थे। दो टाइप के टैक्स लेते थे। दो टाइप के टैक्स कौन से लेते थे? चौथ और आपका चौथ टैक्स लेते थे और एक आप था सरदेशमुखी, सरदेशमुखी, ठीक है। अब क्या होता था, चौथ का मतलब क्या होता था? एक बटा चार, जितना आपने प्रोड्यूस किया है एक बटा लैंड का एक बटा चार हिस्सा हमें टैक्स दोगे। सरदेशमुखी क्या होता था, जो लोगों ने महाराष्ट्र के अंदर जो है हेरिडिटरी राइट्स ले रखे हैं, मतलब जो ज़मीनें हेरिडिटरी आ रही हैं, उनके पिता उनके पिता उनके पिता से ऐसे आ रही हैं, तो उसको एडिशनल टेन परसेंट टैक्स भरना पड़ता था। समझ आया आप लोगों को जी? समझ आया? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Jijabai is the correct answer, Jijabai, ठीक है, जीजाबाई वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट देखिए जी, विटामिन सी का क्या नाम होता है? फटाफट बताइए, विटामिन सी का क्या नाम होता है? विटामिन सी सब बता सकते हो आप इसमें। विटामिन सी जो होता है ये होता है आपका एस्कॉर्बिक एसिड, ए ऑप्शन बनेगा। जितने भी सिट्रस फ्रूट होते हैं वहां से हमें मिलता है, सिट्रस फ्रूट से। क्लियर। विटामिन सी जो होता है वैसे तो खट्टा होता है टेस्ट में, और विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड और विटामिन सी एक ऐसा विटामिन है जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट फूड से मिलता है, एनिमल फूड से हमें नहीं मिलता। तो इसका मतलब जो मिल्क है, दूध है, उसके अंदर कौन सा विटामिन नहीं होगा? विटामिन सी नहीं होगा। दूध के अंदर दो चीज़ें नहीं होती, एक विटामिन सी नहीं होता और एक आपका आयरन नहीं होता। और एक चीज़ आपको और बता दूं, आयरन को अब्जॉर्ब करने के लिए विटामिन सी की ज़रूरत पड़ती है। तो आप ऐसे भी कह सकते हो कि मिल्क के अंदर एक दोनों चीज़ें ही नहीं होती। और खाना बनाते टाइम पे सबसे ज़्यादा लॉस होता है विटामिन का। विटामिन में कौन सा? विटामिन सी का सबसे ज़्यादा लॉस होता है। क्लियर। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। विटामिन सी की कमी से क्या हो सकता है? स्कर्वी रोग हो सकता है, स्कर्वी। इसमें क्या होता है? मसूड़ों से bleeding from the gums, gum से ब्लीडिंग निकलने लग जाती है। पायरिडॉक्सिन जो है बी सिक्स कहते हैं, कैल्सीफेरोल आपका विटामिन डी को कहा जाता है, थायमिन जो है बी वन को कहा जाता है। बी वन की कमी से आपका थायमिन रोग हो जाता है, थायमिन, ठीक है, बे, सॉरी बेरी बेरी रोग हो जाता है, बेरी बेरी, ठीक है। और कैल्सीफेरोल से आपका दैट is that is कौन सा, कैल्सीफेरोल से हम कौन सा कह सकते हैं, और ऑस्टियोमलेशिया और रिकेट्स, ऑस्टियोमलेशिया और रिकेट्स रोग हो जाता है। This is important one, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, वन ऑप्शन बनेगा right answer, that is ascorbic acid is the correct answer. यहाँ पे पूरा का पूरा जो है चार्ट लिखा हुआ है, इसको पढ़ लेना, ठीक है। देखिए बी कॉम्प्लेक्स में सारे विटामिन होते हैं, बी कॉम्प्लेक्स के अलावा विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। विटामिन बी जो होता है एनर्जी रिलीजिंग है, हीमोपोइटिक है, ब्लड बनाते हैं और अदर हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कौन कौन सी एनर्जी देते हैं, vitamin B one, B two, B three, B five, B seven, B three, ये सारे आपको पता होने चाहिए, क्लियर। और उसके बाद है fat soluble vitamin A D E K, vitamin A retinol कहते हैं, vitamin D cholecalciferol, ergocalciferol, vitamin E tocopherol, beauty vitamin, vitamin K phylloquinone जो ब्लड क्लॉटिंग में आपको हेल्प करता है। So these are the vitamin. चलिए जी अगला देखिए, Who was the youngest president of India? Youngest president of India कौन है इनमें से? सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट कौन है? ये हैं N Sanjiva Reddy. N Sanjiva Reddy was the youngest president of India. Answer इसमें सी, ए ऑप्शन बनेगा। दिखा देता हूं आपको ये चीज़। तो नीलम संजीवा रेड्डी जो हैं सिक्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे आपके। मई उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी थ्री के अंदर जो है इनका जन्म हुआ था। यंगेस्ट प्रेसिडेंट थे मात्र पैंसठ साल की एज में, और इन्होंने सर्व किया था 77 से 1982 के टाइम पे इन्होंने सर्व किया था। और इन्होंने तीन प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम किया हुआ है, मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, इंदिरा गांधी के टाइम पे काम किया हुआ है, ठीक है। और उसके बाद जो है ये जो है यूनानिमस जो है सपोर्ट मिला था सभी पार्टी से, इंक्लूडिंग द कांग्रेस, उनसे आपको सपोर्ट मिला था। ये पहले चीफ मिनिस्टर थे आपके आंध्र प्रदेश के, दो टाइम स्पीकर रहे हैं लोकसभा के और यूनियन मिनिस्टर भी रहे हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे भी इन्होंने जो है बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था। So these are the question, clear, ये आपको पता होना चाहिए। So this is the Sanjiva Reddy, ठीक है। सो गाइज ये हैं आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो भी अपडेट्स होते हैं वो हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। यहाँ पे आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ, एक लाख बत्तीस हज़ार प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं। और आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। और ट्विटर के ऊपर आज सब लोग एक्टिवेटर होना, तो यहाँ पर आप सपोर्ट करें सबको, ठीक है। और प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is a ten thousand M C Q course, जिसमें हम चैप्टर वाइज जो है एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे डिटेल में डिस्कस किया एमसीक्यू, यहाँ पे चैप्टर वाइज तो करते ही करते हैं। प्लस यहाँ पे स्टेट पीसीएस के लिए अलग फोल्डर है और डिफेंस एग्जाम्स के लिए भी अलग फोल्डर है, एसएससी रेलवे के लिए भी अलग फोल्डर है। और इसके अंदर एक कूपन कोड है गेट टेन और विपन टेन, आप कूपन कोड लगा के जो है अपना डिस्काउंट ले सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन आगे स्टार्ट कर सकते हैं। जीएस कोर्स जो है हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है और इस कोर्स के अंदर आपको कूपन कोड लगाना है वीआईपी फाइव हंड्रेड। तो आप इन कोर्सेज को कहाँ से परचेज करोगे? दो जगह से, एक तो है स्टडी आई क्यू ऐप से और एक आप कर सकते हैं वेबसाइट से स्टडी आई क्यू डॉट कॉम से।
जैसे आप इसको ओपन करेंगे, जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा आपको होम पेज। होम पेज के बाद दिखेगा आपको बेस्ट सेलिंग कोर्सेज, यहाँ पे व्यू ऑल का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को जैसे ही आप दबाएंगे तो थर्ड नंबर के ऊपर आपको दिखेगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स और चौथे नंबर पे आपको नजर आ जाएगा जीएस कोर्स। क्लियर? अगर आपका एग्जाम तीन चार महीनों में है तो आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू को कोर्स को जो है फोकस कीजिए, ये परचेज कीजिए। अगर आपका नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं और थियोरी समझना चाहते हैं और नेक्स्ट ईयर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप जीएस कोर्स को परचेज कीजिए। सो गाइज ये अपने कोर्सेज हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होता है किसी भी चीज़ का तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। So thank you so much guys, all the very best. रात को मिलेंगे नौ बजे। Good luck, take care and जय हिंद।